दोस्तों, आज Delhi capitals और Punjab Kings की टीम के बीच आईपीएल का चौसठवां मैच खेला जाएगा और ये मैच इन दोनों ही टीमों के लिए काफी ज्यादा बड़ा होने वाला है। तो ऐसे में ही दोस्तों जानते हैं कि इस मैच में इन दोनों ही टीमों की Playing 11 कैसी होगी और दोस्तों जानेंगे इस मैच में कौन सी टीम का पलड़ा भारी है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। जहां इन दोनों ही टीमों ने इस आईपीएल में 12-12 मैच खेले हैं और इन दोनों ही टीमों को 12 में से 6 मैचों में जीत हाथ लगी है। जहां ये दोनों ही टीमें अपना पिछला मैच जीत कर आ रही हैं और ये दोनों ही टीमें आज का मैच भी जीतना चाहेंगी, क्योंकि अगर आज जो भी टीम ये मैच जीतती है तो उसके प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के चांस काफी ज्यादा बढ़ जाएंगे। वहीं जो टीम हारेगी उस टीम का हाल बेहाल हो जाएगा। और ऐसे में इन दोनों ही टीमों के बीच आईपीएल इतिहास में हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो इन दोनों ही टीमों के बीच आईपीएल में उनतीस मैच खेले गए हैं, जिसमें से पंजाब की टीम ने पंद्रह मैचों में जीत हासिल करी है तो वहीं दिल्ली की टीम चौदह मैच जीत पाई है। और पिछले तीन लगातार मैचों से दिल्ली की टीम पंजाब को हराती आ रही है। और इस बार भी जब इन दोनों ही टीमों का सामना हुआ था तो उस मैच में दिल्ली ने नौ विकेट के बड़े अंतर से पंजाब को एक तरफे मुकाबले में हरा दिया था। ऐसे में यहाँ तो दिल्ली का पलड़ा भारी दिख रहा है, लेकिन दिल्ली ने अब तक इस आईपीएल में दो लगातार मैच नहीं जीत पाई है। क्या ऐसे में आज दिल्ली की टीम दो लगातार मैच जीत पाएगी कि नहीं, ये देखना होगा। और ऐसे में आज का ये बड़ा मुकाबला टे पाटिल क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा आज शाम साढ़े सात बजे। और ऐसे में दोस्तों अब बात करें इन दोनों ही टीमों की Playing 11 की तो पहले बात करें पंजाब की, और पंजाब की तरफ से जॉनी बेयरस्टो और शिखर धवन ओपनिंग बल्लेबाजी करते दिखाई देंगे। वहीं मिडिल ऑर्डर में भनुका राजपक्षे, लिम लिविंगस्टन, कप्तान मयंक अग्रवाल और जितेश शर्मा मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करते दिखाई देंगे। वहीं गेंदबाजी में ऋषि धवन, कगिसो रबाडा, राहुल चहर, हरप्रीत बरार और हर्षदीप सिंह Punjab Kings की टीम की Playing 11 का हिस्सा बनते दिखाई देंगे। वहीं अब बात करें Delhi capitals की तो दिल्ली की तरफ से के एस भारत और डेविड वार्नर ओपनिंग बल्लेबाजी करते दिखाई देंगे। वहीं मिडल ऑर्डर में मिचेल मार्श, कप्तान Rishabh pant, रोवमैन पॉवेल, ललित यादव और अक्षर पटेल मिडल ऑर्डर में बल्लेबाजी करते दिखाई देंगे। वहीं गेंदबाजी में शार्दुल ठाकुर, कुलदीप यादव, एनरिक नोटर्जे और ग्यारहवें नंबर पर खलील अहमद या चेतन सकारिया में से कोई एक गेंदबाज इस नंबर पर खेलता दिखाई देगा। वहीं दिल्ली की टीम में के एस भारत की जगह कोई और बल्लेबाज भी इस मैच में खेलता हुआ दिखाई दे सकता है। और आज के इस मैच में इन दोनों ही टीमों की Playing 11 कुछ इस तरह होगी। ऐसे में दोस्तों आपको क्या लगता है आज का ये बड़ा मुकाबला कौन सी टीम जीतेगी? आप अपनी कीमती राय में नीचे कमेंट में जरूर बताएं। और ऐसे में अगर आप चैनल पर नए हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल वाली घंटी को दबाएं क्रिकेट से जुड़ी सभी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में।